हेलो दोस्तों तो जो है कि जून 2019 में जो नई शिक्षा नीति आई थी, वह जो है उस पर बहुत सारे डिस्कशन हो चुका है और जो है कि यह शिक्षा नीति जो है अगले साल से लागू हो जाएगी, इस साल के लिए नहीं है। तो इसके अनुसार जो है नई शिक्षा नीति के अनुसार इसमें बहुत बड़े बड़े बदलाव किए गए हैं, जो कि हमारे देश के भविष्य को नो डाउट बहुत ही अच्छा परिवर्तन लाने में बहुत ही ज़्यादा मददगार रहेंगे। ठीक है, यह बहुत ही बड़ा परिवर्तन है जो अंग्रेज़ों ने जो ढांचा हमें बना के दिया था शिक्षा नीति का, वो बहुत ही ख़राब था और उससे जो है कि कि जो हमारे स्टूडेंट है वो बस मेहनत ही करते रह जाते थे, वो अपना प्रैक्टिकल और एप्लीकेशन उसका नहीं कर पाते थे, वो उसको अपने जीवन में ज़्यादा उपयोग नहीं कर पाते थे। नई शिक्षा नीति के अनुसार जो है कि जो खाका जिसमें कि बोर्ड परीक्षा को सरल बनाने, पाठ्यक्रम का बोझ कम करने, पाठ्यक्रम का बोझ कम कम करने के बारे में भी बताया गया है। साथ ही बचपन की देखभाल और शिक्षा पर जोर देते हुए स्कूल पाठ्यक्रम के टेन प्लस टू ढांचे की जगह तो अब जो है कि यह टेन प्लस टू जो है, जो कब, जो ढांचा था, अब वो नहीं रहेगा। अब जो नया स्कूल ढांचा रहेगा वो है five plus three plus three plus four. इसके अनुसार जो है कि जो बच्चे जो है कि जो क्लास वन और क्लास टू से पहले जो है उनका प्ले ग्रुप होता है, जूनियर केजी और सीनियर केजी होता है, और फिर क्लास वन और क्लास टू, तो ये फाइव का ढांचा है। फाइव में ये सारे क्लास आ जाएंगे। प्लस थ्री जो फर्स्ट वाला थ्री है, इसमें जो है क्लास थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ आएंगे, और नेक्स्ट जो थ्री है उसमें जो है कि क्लास सिक्स, सेवन और एट आएंगे, और अगला जो है फोर उसमें जो है नाइन, टेन, इलेवन, ट्वेल्व आ जाएंगे। ठीक है, इसमें जो है नई शिक्षा नीति में विद्यार्थियों को कौशल या व्यवहारिक जानकारियाँ देने और पाँचवीं कक्षा तक मातृभाषा में शिक्षा पर जोर दिया गया है। इस मतलब जो नई शिक्षा नीति है उसके अनुसार जो है कि बच्चों को जो है कि उनकी मातृभाषा जो लोकल लैंग्वेज होती है उसमें पढ़ाया जाएगा, और जो है कि इंग्लिश जो है, इंग्लिश इतनी ज़रूरी नहीं रहेगी। ठीक है, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने बुधवार को नई शिक्षा नीति को मंजूरी दे दी है। बैठक के बाद स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता सचिव अनिता करवाले ने संवाददाताओं को बताया कि ग्रेड टेन एवं ट्वेल्व के लिए बोर्ड परीक्षाएं जारी रखी जाएंगी, लेकिन समग्र विकास के लक्ष्य को ध्यान में रखते हुए इन्हें नया स्वरूप दिया जाएगा ताकि छात्रों को कोचिंग क्लास की ज़रूरत नहीं पड़े। ठीक है, नई शिक्षा नीति में बचपन की देखभाल और शिक्षा पर जोर देते हुए कहा गया है कि स्कूल पाठ्यक्रम के टेन प्लस टू ढांचे ढांचे की जगह five plus three plus three plus four का की नई पाठ्यक्रम संरचना लागू की जाएगी, जो क्रमशः तीन से आठ साल, यह जो उम्र इसमें बताई गई है कि जो पाँच जो पाँच है, स्कूल स्ट्रक्चर में जो पाँच है वहाँ पे जो है एज कितनी होनी चाहिए, थ्री से लेके एट ईयर तक होनी चाहिए। जो पहला थ्री है, उसमें जो है बच्चे की एज जो है एट ईयर से एलेवन ईयर रहेगी। नेक्स्ट थ्री में बच्चे की एज जो है एलेवन टू फोर्टीन ईयर के बीच में रहेगी और नेक्स्ट जो फोर है, उसमें जो है बच्चे की age fourteen to eighteen year की साल की रहेगी। इसमें अब तक दूर रखे गए तीन से छः साल के बच्चों को स्कूली पाठ्यक्रम के तहत लाने का प्रावधान है, जिसे विश्व स्तर पर बच्चों के मानसिक विकास के लिए महत्वपूर्ण चरण के रूप में मान्यता दी गई है। नई प्रणाली में तीन साल की आंगनवाड़ी प्री स्कूलिंग के साथ बारह साल की स्कूली शिक्षा होगी। एनसीईआरटी आठ वर्ष की आयु तक के बच्चों के लिए प्रारंभिक बचपन देखभाल और शिक्षा के लिए एक राष्ट्रीय पाठ्यक्रम और राष्ट्रीय ढांचा विकसित करेगा। एक विस्तृत और मजबूत संस्थान प्रणाली के माध्यम से प्रारंभिक बचपन देखभाल और शिक्षा जो है मुहैया कराई जाएगी। इसमें आंगनवाड़ी और प्री स्कूल भी शामिल होंगे। बुनियादी साक्षरता एवं संख्यात्मक ज्ञान की प्राप्ति को सही ढंग से सीखने के लिए अत्यंत जरूरी एवं पहली आवश्यकता मानते हुए NEP new education policy 2020 में मंत्रालय द्वारा बुनियादी साक्षरता और संख्यात्मक ज्ञान पर एक राष्ट्रीय मिशन की स्थापना किए जाने पर विशेष जोर दिया गया है। राज्य वर्ष 2025 तक सभी प्राथमिक स्कूलों में ग्रेड तीन तक सभी शिक्षार्थियों एवं विद्यार्थियों द्वारा सार्वभौमिक बुनियादी साक्षरता एवं संख्यात्मक ज्ञान प्राप्त कर लेने के लिए एक कार्यान्वयन योजना तैयार करेंगे। एक राष्ट्रीय पुस्तक संवर्धन नीति भी तैयार की जानी है। करवाल के अनुसार स्कूल के पाठ्यक्रम और अध्यापन कला का लक्ष्य यह होगा कि बारहवीं सदी के प्रमुख कौशल और व्यवहारिक जानकारियाँ विद्यार्थियों को दे को दें करके उनका समग्र विकास किया जाए और आवश्यक आवश्यक ज्ञान प्राप्ति एवं अपरिहार्य चिंतन को बढ़ाने व अनुभव आधारित शिक्षण पर अधिक फोकस करने के लिए पाठ्यक्रम को बनाया गया है। उन्होंने कहा कि विद्यार्थियों को पसंदीदा विषय चुनने के लिए कई विकल्प दिए जाएँगे। कला एवं विज्ञान के बीच पाठ्यक्रम और पाठ्येतर गतिविधियों के बीच और व्यावसायिक एवं शैक्षणिक विषयों के बीच कोई भिन्न नहीं होगी, भिन्नता नहीं होगी। नई शिक्षा नीति के तहत स्कूलों में छठे ग्रेड से ही व्यावसायिक शिक्षा शुरू हो जाएगी और इसमें इंटर्नशिप शामिल होगी। एक नई एवं व्यापक स्कूली शिक्षा के लिए राष्ट्रीय पाठ्यक्रम रूपरेखा N C F S E two thousand twenty twenty one N C R T द्वारा विकसित की जाएगी। नीति में कम से कम ग्रेड पाँच तक और उससे आगे भी मातृभाषा, स्थानीय भाषा, क्षेत्रीय भाषा को ही शिक्षा का माध्यम रखने पर विशेष जोर दिया गया है। विद्यार्थियों को स्कूल के सभी स्तरों और उच्च शिक्षा में संस्कृत को एक विकल्प के रूप में चुनने का अवसर दिया जाएगा। त्रिभाषा फार्मूले में भी यह विकल्प शामिल होगा। इसके मुताबिक किसी भी विद्यार्थी पर कोई भी भाषा थोपी नहीं जाएगी। भारत की अन्य पारंपरिक भाषाएँ और साहित्य भी विकल्प के रूप में उपलब्ध होंगे। विद्यार्थी को एक भारत श्रेष्ठ भारत पहले की तरह दौरान किसी समय भारत की भाषाओं पर एक आनंददायक परियोजना गतिविधियों में भाग लेना होगा। करवल ने कहा कि कोरियाई, थाई, फ्रेंच, जर्मन, स्पेनिश, पुर्तगाली, रूसी भाषाओं को माध्यमिक स्तर तक पेश किया जाएगा। उन्होंने कहा कि स्कूल छोड़ चुके बच्चों को फिर से मुख्य धारा में शामिल करने के लिए स्कूल के बुनियादी ढांचे का विकास एवं नवीन शिक्षा केंद्र की स्थापना की जाएगी। ठीक है, तो ये जो था कि इसके बारे में था। यहाँ पे ये आपको any degree will be four year, कोई भी जो डिग्री होगी वो चार साल की होगी। ठीक है, जो छः से इलेवन के तक के स्टूडेंट हो गए can choose can choose subject जो है कि आप जो है अपनी मर्ज़ी के अनुसार सब्जेक्ट को चुन सकते हैं। मीन्स की क्लास छठवीं से ही जो है कि व्यावसायिक शिक्षा की शुरुआत कर दी जाएगी और आप जो है उसमें कोई भी सब्जेक्ट चुन सकते हैं अपने पसंद के अनुसार। छठवीं कक्षा कक्षा से ऑनवर्ड जो है वोकेशनल कोर्सेज अवेलेबल होंगे। मीन्स की म्यूजिक वगैरह जो होते हैं और जो सिंगिंग होती है वो कोर्सेज भी क्लास सिक्स से अवेलेबल होंगे। ठीक है, जो सारे ग्रेजुएशन कोर्सेज होंगे will have major and minor. तो ग्रेजुएशन के सब्जेक्ट में जो होते हैं कि पहले होता था कि जो साइंस का सब्जेक्ट है साइंस के साइड से है या कॉमर्स साइड से है या आर्ट साइड से है, लेकिन अब क्या होगा कि साइंस किसी ने अगर एक सब्जेक्ट साइंस का चूज़ किया है मेजर सब्जेक्ट, तो वो माइनर जो है आर्ट का कोई भी सब्जेक्ट चूज़ कर सकता है। जैसे फिजिक्स, केमिस्ट्री या बायोलॉजी का स्टूडेंट जो है इतिहास और कला और जो है उसको भी चूज कर सकता है। ठीक है, तो यहाँ पे कोई डिवीजन नहीं रहेगा कि ये कॉमर्स का है तो ये साइंस नहीं पढ़ सकता, या आर्ट का है तो साइंस नहीं पढ़ सकता, या साइंस का है तो आर्ट नहीं पढ़ सकता। इस तरह का कोई वो नहीं रहेगा, बंटवारा नहीं है। जो स्टूडेंट जो है जो सब्जेक्ट उसको पसंद है और जिसमें उसको इंटरेस्ट है वो उसको पढ़ सकता है एक साथ लेके स्ट्रीम में। उसके लिए एक पुल तैयार की जाएगी। और जो है देश में भारत की जितनी भी संस्थान हैं बड़े लेवल के, उच्च लेवल के, जैसे U G C A I C T E है, ये सब जो है मिल के एक एक संस्थान बनाया जाएगा। और जो है सारे यूनिवर्सिटी में जो है कि सेम रूल होगा। ऑल यूनिवर्सिटी मीन्स कि जितने भी प्राइवेट स्कूल हैं या गवर्नमेंट स्कूल हैं, जिस भी तरह के अलग अलग डिवीज़न जो है स्कूलों का, उसमें हर जगह जो है, हर जगह एक ही रूल होगा। हर एक ही रूल, एक ही नियम के अनुसार पढ़ाई की जाएगी। और जितने भी टीचर्स हैं जो कि जो कि स्कूलों में पढ़ाते हैं, उनके लिए हर स्टेट जो है अपना एक कोर्स चलाता है तो वो कोर्सेज जो है ख़त्म हो जाएँगे और जो है कि सबको एक ही एक नियम के, एक रूल के हिसाब से सबको ट्रेनिंग दी जाएगी और उसी ट्रेनिंग से टीचरों की नियुक्ति होगी। नेक्स्ट है मल्टीपल एंट्री और and exit from any course. जैसे कि कोई भी स्टूडेंट है, कोई कोर्स कर रहा है तो वो जो है कभी भी उस कोर्स को एंट्री मतलब कि उसमें दाखिला ले सकता है और कभी भी उस कोर्स को छोड़ सकता है। पहले क्या होता था कि अगर हम ग्रेजुएशन कर रहे हैं, थ्री ईयर का है, बीए है या बीएससी है या बीटेक है, अगर हमने बीच में उसको छोड़ दिया तो हमें जो है कि तो हमें जो है कि उस हमारा एक या दो या तीन साल जो है बर्बाद हो जाता था। लेकिन अभी जो है कि जो ग्रेजुएशन के पहले साल एक साल कंप्लीट करेंगे उसको जो है कि सर्टिफिकेट मिलेगा, सर्टिफिकेट कोर्स का, और जो टू ईयर कंप्लीट करेंगे उनको डिप्लोमा कोर्स का सर्टिफिकेट मिलेगा, और जो थ्री ईयर कंप्लीट करेंगे उनको जो है कि डिग्री का सर्टिफिकेट मिलेगा, और जो फोर ईयर कंप्लीट करेंगे उनको जो है रिसर्च के लिए सर्टिफिकेट मिल जाएगा। तो इस तरह से मल्टीपल एंट्री मल्टीपल एग्जिट का नियम लगाया गया है। The school exam will be semester, जितने भी स्कूल हैं उनमें जो एग्ज़ाम होगा वो सेमेस्टर वाइज होगा, मतलब कि एक एक साल में दो सेमेस्टर होंगे, हर सिक्स मंथ पे जो है कि एग्ज़ाम होंगे। ऐसे क्या होता था कि एक साल पे एग्ज़ाम होते थे और उसमें जो है कुछ भी पढ़ के गए और पास हो गए, ऐसा नहीं होगा, हर छः महीने पे एक एग्ज़ाम होगा, तो सेमेस्टर सिस्टम होगा। और जो सिलेबस है, सिलेबस को कम किया जाएगा, जैसे कि बहुत ज़्यादा ही पढ़ते थे जिसका कि हमें कोई यूज़ नहीं था, तो उसको जो है कम कर दिया जाएगा। तो इस तरह से हमारी नई शिक्षा नीति है। तो आपको मेरा वीडियो कैसा लगा? अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आता है तो मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।